इंडिया गटबंदन की बेठा का अईजुत हुई और इस बेठा के अंदर अरविंद केज्रिवाल ममता बनरजी के तरब से एक प्रश्ताव रखा गया दरसल प्रस्ताव तो ममता बनरजी ने लखा लेकिन उसका समर्थन अरविंद केज्रिवाल सहीद एक-दो पार्टियों प्रष्ताव ये था कि इंडिया गटमन की तरफ से अली प्रधानमंति का चैराब बनाया जाना चाइए और दलित where्त के तोर पर मलीका अर्जुन प्रेस कॉंप्रेंस हुई तो वहाँ पर नजर भी नहीं है और साथ ही आपको बता दे कि उन्होंने इस मामले में बात करना तक भी उच्छित नहीं समझा साथ ही सरद पवार ने भी मेडिया से बात करने से इनकार कर दिया यानि कि कुल मिलाकर बात साफ है कि अभी मलिकार जुन खड़गे का जो प्रस्ताव मन्ता बनर जी की तरब से रखा गया था कि ममता Ages बनर जी ने ये प्रस्ताव रखा कि दो प्रस्ताव हैं ममता Minsar je के तरब से रखैंगे बदाया चाहिए दूसरे प्रिंका गांदी को वाणा र सी से बता दे कि आगे आना ही पड़ेगा ये ममताब अनर जी ने कल दूबारा भी कई हलांकि उन्होंने अन्हें बातों पर चर्चा करने से साफ इंकार कर गिया कि ये गड़वंदन के अंदरूनी बाते हैं तो मैं बाहर शेर नहीं गलता दें दरसली इस बात के दो मतलब निकाले चाहते हैं दूसरी तरफ अगर राउल गांदी के जिके मलीकार जुन खड़के नेता होंगे तो राउल गांदी और कॉंग्रेस की थोड़ी सी कम चलेगी और आपको बता दे कि वहां पर राउल गांदी को थोड़ा सा टोकाट होकी की जा सकती है जब कि कॉंग्रेस कोई दल तयार होगा या नहीं यह तो अलग बात है लेकिन मलीकार जुन खड़के के नाम पर नितिश कुमार लालो पर साथ यादव और समाजवादी पार्टी तक कहीं सारे से बड़ी दले जिनों ने एक तरीके साब को बता दे कि इसका फिरोद किया है और वो यहां पर न देश के अदों भी चाहते हैं तो कुल मिलाकर बात साफ है कि अभी हाल फिलाल में देखें तो विपक्स खुद आपस के अंदर बटा हुआ नजर आ रहा है प्रदान मंत्री के सामने किस तरीके से लड़ेगा प्रदान मंत्री का चेहरा कोन होगा या फिर बिना चेहरा यह या आगया आने वाले दिनों के अंदर इस्पर्स हो गया जाएगा लेकिन यह साफ नजर आ रहा है कि प्रदान मंत्री के पद को लेकर अभी भी इंडिया गटनमन में कहीं सारे पेच पसे हुए